नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी के चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं रंग गोरा करने के लिए ayurvedic उपचारों के बारे में। चमकती त्वचा तथा ग्लोइंग स्किन हर किसी को पसंद है, इसीलिए अपनी इस चाहत को पूरा करने के लिए लोग बाजार से कई तरह के प्रोडक्ट खरीदते हैं। लेकिन यदि फेयर स्किन या रंग गोरा करने के लिए कुछ ayurvedic उपचार हम आपको बताएं, ये महंगे प्रोडक्ट्स से आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे पड़ेंगे। जी हाँ, आप घर पर इसे आसानी से बना करके न केवल अपने चेहरे को गोरा बनाएंगे बल्कि पैसे भी बचा सकते हैं। आइए जानते हैं इसी के बारे में। सबसे पहले चंदन के बारे में जान लेते हैं। एंटीसेप्टिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी और निसंक्रामक गुणों से भरपूर चंदन आपकी त्वचा के लिए बहुत लाभकारी है। यह त्वचा के लाल चकत्ते, मुहासे, ब्लैक हेड्स और अन्य त्वचा संबंधी बीमारियों के लिए एक उपचार के तौर पर कार्य करता है। रंग गोरा करने के लिए चंदन का इस्तेमाल आयुर्वेद में सालों से किया जा रहा है। चंदन का फेस मास्क बनाने के लिए आप चार बड़े चम्मच चंदन का पाउडर लीजिए और उसमें दो छोटे चम्मच बादाम का तेल तथा दो बड़े चम्मच नारियल का तेल मिला लीजिए। अच्छी तरह से इसका मिश्रण बनाकर आप तीस मिनट के लिए इसे चेहरे पर लगाएं, आपको जल्दी ही असर दिखाई देने लगेगा। इसके बाद आइए जानते हैं केसर के प्रयोग के बारे में। केसर सबसे महंगे मसालों में से एक है और शरीर और त्वचा के लिए फ़ायदेमंद के रूप में जाना जाता है। प्राचीन ayurvedic शास्त्रों में हमेशा केसर को त्वचा की चमकदार अवयव के रूप में उपयोग की सराहना की गई है। यह सबसे प्रभावी तत्वों में से एक है जिससे गोरी त्वचा को प्राप्त किया जा सकता है। एक अच्छी त्वचा की टोन, गोरा रंग प्राप्त करने के लिए केसर का उपयोग कैसे किया जाए, आइए जानते हैं। दो से तीन केसर और उसमें दो से तीन बूंद जैतून का तेल डालना है आपको। फिर उसमें एक चम्मच कच्चा दूध और एक चम्मच सादा पानी मिला करके केसर का उपयोग कर लेना है आपको। पहले उसे पानी में अच्छी तरह से भिगो लेना है। जब पानी पीले रंग का सुनहरा हो जाए तो इसमें जैतून का तेल और कच्चा दूध डाल देना है। इसका अच्छी तरह से मिश्रण बना जाने के बाद पंद्रह मिनट के लिए अपने चेहरे पर लगाएं और ताज़ा ठंडे पानी से धो लें। गोरा होने के उपाय अगला जानते हैं हम हल्दी की सहायता से। आयुर्वेद में हमेशा से ही हल्दी को त्वचा के लिए गोरा होने की दवा माना गया है। शादी से पहले हल्दी लगाने की वजह यही होती है कि इससे त्वचा में निखार आता है और स्किन ग्लो करने लगती है। इसके अलावा हल्दी मुहासे के दाग को हटाने में भी मदद करता है। इसका एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण त्वचा के छिद्रों को ठीक करने का कार्य करता है। रंग गोरा करने के लिए आप दो बड़े चम्मच हल्दी के पाउडर लीजिए और उसमें दो बड़े चम्मच चावल का आटा मिलाइए। फिर उसमें एक चम्मच टमाटर का जूस और एक चम्मच कच्चा दूध मिला लीजिए। इस मिश्रण को अच्छी तरह से अपने पूरे चेहरे पर कवर करें और एक घंटे के लिए इसे छोड़ दें। इसके बाद इसे गुनगुने पानी से अच्छी तरह से धो लें। यह आपके फेस के साथ साथ आपके हाथों को भी गोरा करने में मदद करेगा। यह ध्यान रखें कि पेस्ट बहुत मोटी नहीं होनी चाहिए। त्वचा के लिए उपयोगी है एलोवेरा। जी हाँ, आयुर्वेद में एलोवेरा का बहुत ही महत्व है। एलोवेरा त्वचा की कई समस्याओं के उपचार के रूप में उपयोग में लाया जाता है। यह त्वचा को पोषित करने के साथ साथ उसे मुलायम भी बनाने का कार्य करता है। रंग गोरा करने के लिए यह घरेलू क्रीम के रूप में काम आता है। दाग धब्बे हो जाने पर, पिंपल्स हो जाने पर, कट जाने पर, सनबर्न हो जाने पर और रिंकल्स हो जाने पर आपको सभी अभी से एलोवेरा का इस्तेमाल शुरू कर देना चाहिए। एलोवेरा को उपयोग में लाने के लिए आप एक कटोरी में एक चम्मच शहद, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चम्मच कच्चा दूध और दो से तीन बूंदें गुलाब जल की लेनी है आपको। सभी सामग्री मिलाने के बाद आप उसमें चार बड़े चम्मच एलोवेरा लीजिए। इसके बाद आपको सबको मिला लेना है और एक सेमी लिक्विड पेस्ट बना लेना है। आप इसे चेहरा और हाथों पर लगाइए और 25 मिनट तक इसे सूखने के लिए छोड़ दीजिए। इसके बाद आप इसे हल्के गुनगुने पानी से धो लीजिए, आपकी स्किन हेल्दी और गोरी हो जाएगी। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।